नमस्कार प्यारे रसकुलो स्वागत आतुभी का बायो मत्र की यूट्यूब चैनल पर प्लांट प्लीडिंग की क्लास नमर सेविन में हम बात करेंगे हैं पर हमारा मुख्य टोपिक होगा पुनर उत्पाधन दूसरा टोपिक होगा अनुवान से कपड़न तीसरा टोपिक होगा इसमें उत्गम केंद्रों की हम बात करने वाले हैं चलिए श्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक अमारे चनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो सब्सक्राइब कर ले और पैसमें बैल आकने उसको प्रेज कर ले ताकि आने वाला हट वीडियो नोटिफिकेशन आपको समय मेरे समय पर मीरता रहा है चलिए स्टार्ट करते हैं बिल्कुल आश्रान और शाधारन भाषा में कुछ कहानियों की माधियम से कुछ इंट्रेस्टिंग के माधियम से हम समझने की कोषिज करते हैं पुनर उत्पादन किसे कहते हैं सबसे पहला के उशन मारे सामने आता है तो ध्यान रखना है कि किसी फसल को उगा कर उसे नए बीज प्राप्त करना ही क्या लाता है पुनर उत्पादन के लाता है इस बात को हम लिख लेते हैं क्या दोस्तों लिख लेते हैं अरे भाई लिख लेते हैं अरे रस गुल ले फटा फ़र से लिख ले कि जब किसी फसल फसल को उगा कर उनसे नए बीज प्राप्त करने की किरिया को री जनरेशन कहते हैं अरे मिरा दोस्त क्या कहते हैं अब आपको बात द्यान क्या रखनी है आपको द्यान रखना है कि जो बीजों की जीवन अवदी होती है, वो सीमित होती है और उसी की कारण हम क्या करते हैं है बीजों का पुन्हां उत्पादन करवाते हैं, उनसे नए बीश प्राप्त करते हैं, ठीके, तो यहां से ध्यान निकलेना है आपको एक पॉइंट और, जो बीजों की, बीजों की, जीवन अवधी, क्या होती है मेरे दोस्त? अरे जीवन अवदी सिमित होती है सिमित होती है बात ध्यान रखाएं आपको एक और बात करें हम कि जैसे हम क्या करते हैं बीजों का भंडारण कर लेते हैं क्या कर लेते हैं बीजों का भंडारण कर लेते हैं और जब भंडारण करते हैं एक साल, दो साल, तीन साल, इस तरीकर से जिसे जрийसा सी जाएं निकलता जाता है ना, वैसे जBayek Cовой की जो अंकूरण शमता हुती है, बीजों की जो अंकूरण शमता हुती है उनका टायिम पीरेट भी जाता जाता है घरता जाता जैसे मालो आपने चार साल तक बंडारण कर लिया बीजों का ठीके रखे हैं पूरे पूरे जो बीज है अब उनको आप बुवाई करोगे तो बुवाई की दोरान क्या होगा कि उन में से कुछ ही बीज उग पाएंगे और कुछ बीज नहीं उगेंगे इसका मतलब यह है कि उ अवदी के साथ साथ बीजों की अंकूरन शंता में अंकूरन शंता में कमी आती जाती है आगे बास मदना है देखो जैसे जैसे आपका घंडारण की अवदी बढ़ती जाएगी वैसे वैसे अंकूरन शंता में भी क्या जाएगी अरे बाइक कमी आती रहेगी अरे रस्कुल करशी प्रारूप जो संब्धी होते हैं उनकी विबीदता में कम आना क्रशी प्रारूप उपस्तित्थ विविदता होती है उनने कमी आना ही क्या तेलाता है अनुवान चींपरदन प्रम गई लाद ले बाद समझ में आये के अरे चलब इसको लिख लो लिख लो बैसा विल्कुल चादरन भशा में आपको समझाने की कोचिज कर रहा हूं समझ में आपको देखो क्रशी प्रारूप क्रशी प्रारूप उब जंगली संबंदियों में उपस्तित वीवित्ता में कमी क्या किलाता है अनुवांसिक अपर्दन केलाता है या इन जेनेटिक इरोईजन केलाता है आधे बासमने बात करते हैं यहां से देखो कुछ कारण है इसके, क्या ह Micka, देखो कोई भी वर्क होता है, या कोई भी ज生 से अच्छा काम होता है, वुला काम होता है, तो उसके पिछे एक रीजन होता है, एक कारन होता है भाई साब, आपके सक्सेश का भी एक कारण रहेगा तो कि आप दिन रात मेनत कर रहे हो जो ठीक है तो यहाँ पर धियान रखना है आपको कारण क्या है इसके अरे भाई साब रिजन कौन-कौन से है तो आनुवान से एक अपरदन के कारण कौन-कौन से हो सकते हैं सबसे पहला पुइंट आपको धियान रखना है भाई साब यहाँ पर देखो विविदता वाली जो देसी किसमे होते हैं विविदता वाली जो देसी किसमे होती है उनके इस्तान पर यदि आप नई किसमों को उगाओगे नई उन्नत किसमों को लाओगे तो जो विविदता वाली किसमे हैं देसी वो किसमे क्या हो जाएगी अरे खराब हो जाएगी खतम हो जाएगी और उस इस्तान पर आप ने किसम वो लाग के डाल दो ये तो वागी जो मिट्टी है वो क्या होने लग जाएगी बहने लग जाएगी मिट्टी की जो विविदता है वो कम हो दी जाएगी और जो बीज है ना वो खराब हो जाएए आपके तो जहां पर जैसे मालनों देशी किस्म है तो उस दिगर पर देशी किस्म अच्छी है विविदता वाली है तो उसी को हमें यूज में लेना चाहिए ना कि नई किस्म को ऐसे इस्तान पर ले जाना चाहिए हमें नई किस्म को जहां पर विविदता नई किस्म के अकोर्डिंग हो या उस किस्म को वहां की स्यत्र के अनुकूल हमने बनाया है ठीक है आगे बास में तो पहला कारण क्या है आपका बैसा पहला कारण क्या है अनुवान सिक अपरतन का ज़िएक उभ्यान से सुनना विविदता वाली देशी किस्मों के इस्तान पर उन्नत किस्म का उगाया जाना उन्नत किस्म का उगाया जाना तो ध्यान रखना है अब देखो इसके कारण का हुआ है अनुवान सिक अपरतन की कारण जैसे मालो जंगली संबंदी अगर खतम हो जाते हैं जो जंगली संबंदी है या जंगली प्रारूप है अगर वो समाप्त हो जाते हैं तो आनुवान सिक अपर्दन होता है क्या होता है आनुवांसिक अपर्दन होता है ठीक है तो ध्यां परतना है जंगली प्रारूपों का समाप्त होना समाप्त होना आनुवांसिक अपर्दन का प्रमुक का रहना है तीसरे नंबर में हम बात करें यहां से देखो जंगली शेत्रों का नश्ट होन किसका नश्ट होना there जंगली सप्टोप में अर्फक से जो नश्ट होना जंगली हों का नश्ट होना ध्यान रही की बात देगो खेती और चारागा चारागा इसका प्रमुक कारण है उसके बागे हम बात करें चोटे नम्बत पर क्या कारण हो सकता है और आर्थिक विकास को बढ़ाना के लिए क्या कर रहे जो जंगली शेत्र है उनमें बवन परियोजनाए और इनके कारण जो है यहां पर क्या हो रहा है अनुवाज़िक अपरतन बढ़ रहा है तो द्यान रहा है जो जंगली शेत्र है ना उनमें क्या हो रहा है बहुनों का निर्मान हो रहा है बहुनों का निर्मान हो रहा है साथ कि जल्ब परियोजनाए बनाए जा रही है का के वाथ कर से खता से दा रहु है है। जर्द का दैबाध Means गडान रहे है है.. चाहटार Das op 2 gym सब्सक्राइन प bedrooms की का से बाला है.. 46 días व atroc को कि इसे ये स्पर द्धाय को इनके रूप में.. पर आचका.. इसमें द्यून.. है या इसमें जो अमलियता है इसकी मात्रा में या जितने प्रजाती के प्रजाती के आज जाने के कारण नई खर्पतार प्रजाती के आज आने से संबंदी नस्ट हो रहे हैं नस्ट हो रहे हैं ऑने के कारण विख अनुवान सी इक पर दन हो रहे हैं तो यह फान्च कारण आपको ध्यान रखने हैं पांच कारण और एक मुखे और important topic हमारे सामने आता है जिसका नाम है उद्गम के अंदर centers of origin इसके हम बात करें उद्गम के अंदर मतलब किसी फसल की उत्पति जहां से हुई है उसी को हम कहते हैं उद्गम के अंदर त्यान रखना है इसके बारे में कुछ extra चीज़ें हम जान लेते हैं एक विक उसले हैं उनका उद्गम जो है न वो जंगली प्रजातियों के कुछ विश्ष्ट चेट्रों से हुआ है और उनें क्या नाम दिया है क्या नाम दिया मेरे दोस्त उद्गम केंद्र नाम दिया चलिए इसके बारे में हम लेक लेते हैं और फिर बात करते हैं आगे काम है और इस वे ग्यानिक ने क्या किया विश्व या संसार की सभी संसार की सभी फसलों सभी फसलों वह जंगली संबंदियों जंगली संबंदियों का संग्रह कर अध्यन किया क्या किया अध्यन करने के बाद में इन्हों ने बताया कि जो फसले हैं उनका उद्गम फसलों का उद्गम जंगली प्रजातियों के पसलों का उद्गम जंगली प्रजातियों के कुछ विशिष्ट शेत्रों से हुआ है और इन्ही शेत्रों को इन्होंने क्या नाम दिया अरे इन्ही शेत्रों को इन्होंने क्या नाम दिया उद्गम केंद्र क्या नाम दिया रहे अरे उद्गम केंद्र इन्होंने कहा है किसने कहा है रूस का विग्या निखे वेवी लो इसने कहा है ठीके ध्यान सुनेगा रूस का विग्या निखे वेवी लो जिन्होंने बताय क्या बताया देखो विस्टों के जितने भी फसरे हैं और जंगली संबन्दी हैं उन्हें क्या नाम दिया और अपर आपर Centers of Origin इन्होंने कहा, बात करते हैं कि जो उद्गम के अदर हैं, ये कितने प्रकार के उठा हैं, तो ध्यान रखना इसके प्रकार हैं दो, पहला प्रात्मिक उद्गम के अदर, और दूसरा दिद्यक उद्गम के अदर, बात गोर करना, दिर, समझना यहां से ध्यां से, फसल की उद्पति जन्गली प्रजाती से होने का विश्वास दिया जाता है, उसे हम कहता हैं प्रात्मिक उद्गम के अदर, दिद्धान से शुना यहां से, दूबाला से मैं लिक जिलता हूं, इस शा से बात्ति, जन्गली प्रजाती, से होने का विश्वास दिया जाता हो तो ध्यान रखना है ऐसे शेत्र को उस फसल के लिए ऐसे शेत्र को प्राथमिक उद्गम के अंदर कहते हैं कहते हैं दोस्त अरे प्राथमिक उद्गम के अंदर कहते हैं बात याद रिजाएगी किर लाड़ा अरे बात याद रिजाएगी क्या दुबारा सुनना ऐसा शेत्र जिसमें किसी फसल की उत्पति किसी फसल की उत्पति जंगली प्रजाती से होने का विश्वास किया जाता हो या किसी फसल की उत्पति जंगली प्रजाती से हुई हो उसे हम कहते हैं प्रात्मिक उद्गम केंद्र ठीक है बात समझ में आ रही है अब देखो प्रात्मिक उद्गम केंद्र कौन-कौन से हैं उनसे बात कर लेते हैं और कौन से प्रात्मिक उद्गम केंद्र के अंदर कौन और इस वीं में बत करूंगा फसलें, तो खुण सी फसल का उच्हुटे कॉंसा है, तो सालब मज़रए हरें गया हैं सबसे पहला आता है हमारे पास में चीन, सबसे पहला धियान रखना है आपको, दो के बाशियों, ठीक है और चीन के अंदर जो है कौन-कौन सी फसलों का उद्गम केंदर रहा है या चीन के अंदर कौन-कौन सी फसलों का विकास हुआ है तो ड्यान रखना है सोया बीन मूली और बेंगन सोया बीन मूली और कौन सा है रह भाई हरे कौन सा है लड़ा अरे बेंगन है दूसरी पर बात करें हम भारत की ठीक है भारत की बात करते हैं सबसे अच्छा और सबसे अच्छा जयान रखना है भारत सबसे अच्छा भारत हमारा भारत ठीक है तो यहां पर जो है कॉम कॉंसी फरस्णों का उद्गम के अंदर रहा है तो द्यान रखना है धान जना ठीक है मोंग गन कि उसके बाद में बात करें हम तो काली मिर्च जियान रखना है आपको हल्दी आम पालनेillesi और ऐंचीजिए अभी पढ़ लो चुछ चाओ ठीक है तो यहां पर को तहां याद रखना मद्य इशिया या अफगानिस्तान अफगानिस्तान की हम बात करें मद्य इशिया या अफगानिस्तान की हम बात करें तो यहां सी देगो कौन कोश्य से फ़सलों का उद्रह सब करा हैं तो सब्सक्ते पहला है conex ज्म जो की द्यान आफ्सिक्ताइए आपको गे को हैं घंव हैं और लति हैं और ल्डा में लंगो कि नहीं हुए लुपी फशिक है तिल है उसके बात में बात करें क्या नामे आसे तो together करते हैं यहां से तो एसिया माइनर क्या नामें एट है सीहा थे आपको द्हां रखना है परशिया किया नामें अरे बाइट पर चीह द्धे थै небольш also इसके बात करें तो उत likely है थृट है and प्रफ़ पर पांसे नमर के हमारा पॉइंट है कुंसा आई बूम अदेश साग रिये यहां इसको यह सोता है आप सेया आपको आगी देखते हैं सेम है ठीक है सेम है बाजरा है बाजरा है कौफी है है कोफी है और बीन्डी है बीन्डी आपको यहां पर दयान रखना है वहिए बर बात करें नेक्ष्ट इस नॉम्बर पर मैं वणे पास में मन्द एमेरिका म अमेरिका, न मक्सीको जो हैं जिसको किया सता है और मैक्सीको जो किस फश्रों का अउन्हें रहा है तो इनके हम बात करें तो यहां पर दयान रखना है आपको मक्का अम्रूद मक्का अम्रूद प्प्वीता तर्भूज घर ऑखेंग advant and और मिर्ज ठीक है तो यह सारे सारे लिए रखने हैं आपको इसके अंदर मक्का दियान रखना है आपको क्या दियान रखना है और साथ प्राज्टमिक उद्धियान रखना है तो इन सभी को आपको ध्यान रखना है दोसरी नमबर में हम बात करें तो यहाँ पर हम बात कर लेते हैं अगर हम बात करें यहां से तो जिन सेत्रों में या ऐसा शेत्र जिसमें क्रशी प्रारूपों में विविदता पाई जाती है या बहुत अधिक विविदता पाई जाती है उन शेत्रों को ही हम क्या करते हैं क्या बात समझ में अगर शेत्र जिसमें क्रशी प्रारूपों में बहुत अधिक विविदता पाई जाती है उन शेत्रों को दित्यक उध्गाम केंद्र कहा जाता है दोस्तों यह क्लेर होता है हमारे पास में विदियो के अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी है तो तो गाइस मिलते हैं फिर से हैं नेक्स सेशन के अंदर तब ते के लिए जय हिन जय बाद